नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, हाल ही में एक वीडियो जो कि सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा वायरल हुआ था, वो था वंदे मेट्रो ट्रेन का, जिसे हमारी रेलवे ट्रायल के लिए आईसीएफ चेन्नई से बाहर निकाल चुकी है। ये जो वंदे मेट्रो ट्रेनें होंगी, देश के अलग अलग छोटे छोटे रेल रूट्स पे इनको चलाया जाएगा। अधिकतम जो इन ट्रेनों का डिस्टेंस होगा वो तकरीबन 200 किलोमीटर होगा। ये जो ट्रेनें हैं अधिकतर रूट पे दो से लेकर तीन बार हर दिन चलेगी, जिससे रेल यात्रियों की जो सुविधा है वो बढ़ेगी। लेकिन दोस्तों, इसके साथ ही साथ हमारी रेलवे ने लॉन्च करने की अनाउंसमेंट जो है कर दी है वंदे भारत के स्लीपर वर्जन की, जो कि चलेगी तकरीबन 1000 से ज्यादा का जो डिस्टेंस होगा उन रेल रूट्स पे, जिससे यहाँ पे यात्रियों को लंबी दूरी की वंदे भारत मिलने जा रही है। अब दोस्तों, यहाँ पे बिहार को मिली है दो Vande Bharat Express की कंफर्मेशन, जो कि स्लीपर वर्जन की होगी। दोस्तों, आज हम इसी पे बात करेंगे कि क्या यहाँ पे कहा गया है रेलवे के अधिकारियों के द्वारा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके आप अपनी राय इस नई वंदे भारत पे जरूर बताएं। दोस्तों, हाल ही में समस्तीपुर रेल डिवीजन के डीआरएम पहुंचे थे सहरसा जंक्शन पे। सहरसा पे आने के बाद उन्होंने यहाँ पे जब मीडिया से बातचीत की तो उन्होंने बताया कि सहरसा जंक्शन से वंदे भारत के स्लीपर वर्जन को चलाए जाने की योजना है। इसके लिए जो काम है सहरसा जंक्शन पे रख रखाव का वो चालू कर दिया गया है और जैसे ही वहां पे मेंटेनेंस का काम खत्म होगा, वंदे भारत की जो स्लीपर वर्जन की ट्रेन है उसे सहरसा से लेके कोलकाता के बीच में चलाया जाएगा। सहरसा हावड़ा स्लीपर वर्जन की वंदे भारत होगी। इसके साथ ही साथ एक और नई ट्रेन की अनाउंसमेंट की गई। ये ट्रेन थी जयनगर से नई दिल्ली के लिए। यहाँ पे वंदे भारत के स्लीपर वर्जन की अनाउंसमेंट की गई है, जिसे हमारी रेलवे चलाने वाली है वाया दरभंगा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्रा, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, प्रयागराज, कानपुर सेंट्रल के रास्ते नई दिल्ली तक। दोस्तों, ये जो ट्रेन होगी यदि चलती है तो मात्र 16 घंटे में जयनगर से लेकर नई दिल्ली की जो जर्नी है कवर करेगी। और ये जो ट्रेन है इस रेल रूट की और पूरे के पूरे उत्तर बिहार की दिल्ली जाने के लिए सबसे ज्यादा अच्छी ट्रेन हो जाएगी। अब दोस्तों, हमें देखना होगा कि कब ये जो अनाउंसमेंट है ट्रेन चलने के शक्ल के रूप में बदल पाती है। वैसे इस नई ट्रेन के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही, मिलेंगे के साथ। जय हिंद, जय भारत।